सफीपुर उन्नाव। किशोर के बैट मारने से साथी की हुई मौत। नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24 और मैं हूँ आपके साथ शुभांगी मिश्रा। सफीपुर कोतवाली क्षेत्र के सालेह नगर करौंदी गाँव में क्रिकेट खेलने के दौरान उपजे विवाद में एक किशोर ने साथी युवक की गर्दन पर बैट से प्रहार कर दिया, जिससे वह मौके पर ही गिर गया, जिसके बाद परिजन घायल को सीएचसी लेकर आए, जहाँ डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। कोतवाली क्षेत्र के सालेह नगर करौंदी गाँव निवासी डमरूलोध का 16 वर्षीय पुत्र अजीत ने बुधवार की दोपहर गाँव स्थित गढ़ैया तालाब के मैदान में क्रिकेट खेल रहे गाँव के ही बच्चों के बीच जाकर क्रिकेट खेलने की बात कही, जिस पर गाँव के ही एक किशोर गोलू पुत्र रमेश ने उसके खेलने का विरोध किया, जिसको लेकर दोनों के बीच विवाद होने लगा। इसी दौरान गोलू ने अजीत के गर्दन पर बैट से जोरदार प्रहार कर दिया, जिससे अजीत मौके पर ही छटपटाकर गिर गया, जिसके बाद वहाँ मौजूद बच्चों ने घटना जानकारी उसके परिजनों को दी और परिजन उसे सीएचसी ले गए, जहाँ पर डॉक्टरों ने घायल को मृत घोषित कर दिया। मृतक चार भाई बहनों में से सबसे छोटा था। उसकी मौत से भाई मोनू, अमित, बहन रीना व मां बुधाना व पिता डमरू का रो रो कर बुरा हाल है। मृतक के पिता ने रमेश के पुत्र गोलू पर हत्या का आरोप लगाया है। सूचना पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। कोतवाल हरिकेश रॉय ने बताया कि तहरीर के आधार पर कार्यवाही की जाएगी। जिला ब्यूरो सतीश कुमार।
दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस को सायंकाल करीब चार से पाँच बजे के बीच सफीपुर थाने के अंतर्गत ग्राम साले नगर करौंदी में क्रिकेट खेलने को लेकर बच्चों में विवाद हो गया, जिसमें एक बच्चे ने अजीत कुमार, जिसकी उम्र लगभग अट्ठारह वर्ष होती, उसको डंडी से मार दिया, जिसके उसको चोट लग गई और तत्काल उसको अस्पताल भिजवाया गया, जहाँ डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। मौके पर पुलिस फोर्स मौजूद है, आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है। शांति व्यवस्था संबंधी कोई समस्या नहीं है।